जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की जो वीडियो होने वाली है ये बहुत प्रतीक्षित वीडियो में से एक है, क्योंकि आप सभी ने इस विषय पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट करके वीडियो बनाने की डिमांड की थी। तो आज की वीडियो जो है ये आप सभी के क्वेश्चन के ऊपर आधारित है। इस वीडियो का जो मुख्य उद्देश्य है वो आप सभी को जानकारी पहुंचाना है कि LMV driving licence जो होता है, लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस जो होता है, इससे आप कौन-कौन सी गाड़ियां चला सकते हैं इंडिया में। तो भारत में LMV driving licence जो होता है ये आप मान के चले कि लगभग सबसे ज़्यादा बना हुआ driving licence में से एक है। तो आज की इस वीडियो जो होने वाली है इसी के ऊपर आधारित है, पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, जुड़े रहिएगा और वीडियो को आप स्किप ना करें बीच में। ये आपसे मैं कहना चाहूँगा क्योंकि स्किप कर देते हैं आप तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिलती है। और नए हो तो चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे RTO सेक्टर की। बेल आइकन ऑन जरूर करें और लाइक जरूर करिएगा इस वीडियो को। लाइक नहीं किया तो क्या किया भाई, लाइक कर, कर दीजिए, उसमें आपका कुछ भी नहीं जाने वाला है। तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दें, आपकी एक लाइक से काफ़ी ज़्यादा एनर्जी और मोटिवेशन मिलता है आप तक नई जानकारियाँ पहुँचाने में। चलिए जी, इस वीडियो को शेयर करते हुए आगे बढ़ते हैं, आपको जानकारी देते हैं कि LMV driving licence से कौन-कौन सी गाड़ियां आप इंडिया में चला सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये जान लीजिए कि LMV driving licence जो होता है इसका full form क्या होता है। लाइट मोटर व्हीकल LMV का मतलब होता है। तो लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस जो होता है यह भारत में फोर व्हीलर गाड़ियों को चलाने के लिए बनाया जाता है। आप सभी को यह पता होगा और नहीं पता है तो अब पता लग गया है। और साथ ही आपको जानकारी दे देता हूं कि LMV driving licence जो होता है इंडिया में यह मुख्यतः दो भागों में डिवाइडेड है। ये पहले के टाइम पर अगर बात कर लें तो यह तीन भागों में डिवाइडेड था, समझ रहे हैं आप। सबसे पहला जो इसमें पार्ट था वो खुद LMV ही था, LMV driving licence. दूसरा इसमें जो पार्ट था वो LMV NT licence था और तीसरा जो पार्ट था LMV TR licence था। तो यहाँ पर पिछले कुछ सालों में यहाँ पर एक कैटेगरी को मर्ज कर दिया गया इसी में LMV driving licence को। तो अब बची हैं दो कैटेगरीज मुख्यतः। आप कोई भी लाइसेंस उठाकर देख लीजिए, आप अगर LMV driving licence आपके हाथ में है तो उसको उठाकर देखिए, ऊपर के साइड में गोले में कहीं पर NT जरूर लिखा होगा या फिर TR लिखा होगा। तो TR और NT LMV के दो भाग हो गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप ये ध्यान से समझिए, अगर आप अपने driving licence उठाकर देखिए, उसको ध्यान से समझिए कि अगर वहाँ पर NT लिखा हुआ है LMV NT, तो उसका मतलब होता है light motor vehicle for non transport categories, समझ रहे हैं आप। यानी कि जो driving licence फोर व्हीलर बनाने के लिए बनाया जाता है LMV driving licence, आपके पास NT है तो उसका मतलब हुआ कि नॉन ट्रांसपोर्ट, यानी कि ऐसी गाड़ियाँ आप चला सकते हैं इंडिया में जो कि नॉन ट्रांसपोर्टेशन यूज के लिए हैं, समझ रहे हैं आप, आपके प्राइवेट यूज के लिए हैं। किसी भी प्रकार की फोर व्हीलर गाड़ियों को चलाने के लिए LMV licence बनाया जाता है। और अगर NT है तो उसका मतलब ये होता है कि आप पर्सनल यूज के लिए गाड़ी चला रहे हैं फोर व्हीलर में। और यहीं पर जो नेक्स्ट पार्ट होता है LMV TR होता है।
LMV T R का मतलब ये होता है कि light motor vehicle for transport categories, यानी कि ऐसे किसी भी प्रकार के फोर व्हीलर वाहन, चार पहिया वाहन अगर आप चलाते हैं और आपके लाइसेंस में टी आर है तो टी आर का मतलब होता है ट्रांसपोर्ट, यानी कि ऐसे वाहन जो आप कमर्शियल पर्पज़ के लिए चला सकते हैं, समझिए आप ट्रांसपोर्ट कैटेगरीज। तो एक होता है पर्सनल यूज जो इसमें LMV N T आता है, और एक होता है कमर्शियल यूज जिसमें LMV T R आता है, आप समझ जाइए। तो हम पहले बात कर लेते हैं LMV N T में कौन-कौन सी गाड़ियाँ चला सकते हैं। तो सबसे पहले light motor vehicle non transport यानी कि प्राइवेट व्हीकल्स के लिए आपको मैंने बता दिया कि फोर व्हीलर के वाहन आप उसमें चला पाएंगे, किसमें, प्राइवेट। तो आप अपने लिए उसमें किसी भी प्रकार की car, jeep, Bolero, Scorpio, Fortuner, Innova चला सकते हैं आराम से, फोर व्हीलर, समझ रहे हैं आप। किस लिए, प्राइवेट, अपने लिए चला सकते हैं, समझिए, कमर्शियल पर्पज़ के लिए नहीं चला सकते हैं। LMV N T से आप किसी भी प्रकार की ओला उबर की व्हीकल भी चला सकते हैं इंडिया में, यहाँ तक कि आप किसी भी प्रकार की ओला उबर को चला सकते हैं, अपने वहाँ पर जीविकोपार्जन कर सकते हैं, आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी वहाँ पर जी सकते हैं। ओला उबर में गाड़ियाँ चलाएंगे तो वहाँ पर आपका कुछ ना कुछ अर्निंग भी होगी, तो आप कमर्शियल पर्पज़ में जा सकते हैं LMV N T की। लेकिन इसमें एक शर्त, बड़ी शर्त लगा दी गई है, अब पहले नहीं थी। अब अगर आप LMV N T से ओला उबर की गाड़ियाँ चलाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक स्पेशल कैटेगरी का पी एस वी बैज बनाना पड़ेगा, यानी कि पब्लिक सर्विस व्हीकल जो बैज होता है वो आपके driving licence में मेंशन होना चाहिए, तभी आप ओला उबर की गाड़ियाँ चला सकते हैं, समझ गए आप। तो कहने का मतलब है कि फोर व्हीलर तो आप चला सकते हैं पर्सनल यूज के लिए किसी भी प्रकार की फोर व्हीलर गाड़ियों को LMV N T में। अब बढ़ते हैं LMV T R में, नेक्स्ट पार्ट जो दूसरा पार्ट है। तो दूसरे पार्ट LMV T R में जिसका full form होता है light motor vehicle transport category, इस गाड़ियों इसमें आप भी फोर व्हीलर तो सभी चला सकते हैं जो LMV N T में है, लेकिन पर्सनल यूज के साथ साथ आप इसमें कमर्शियल पर्पज़ के यूज के भी चला सकते हैं, यानी कि किसी भी प्रकार की आप सवारी वगैरह इसमें अपने गाड़ी में बैठा सकते हैं। आप इसको वहाँ पर किसी न किसी अपने जॉब वगैरह में इसको अपनी गाड़ी चला सकते हैं। किसी किसी वहाँ पर आप अगर ड्राइविंग ड्राइवरी करते हैं, ड्राइविंग का काम करते हैं, तो आप इस लाइसेंस को बनवाइए, ये आपके लिए ही है। और LMV यहाँ पर टी आर में अगर बताऊँ तो आप auto, taxi, Ola, Uber, cranes, Omni cars, माफ़ कीजिएगा, Omni vans, Tata four zero seven, delivery vans, postal vans, courier service आदि जैसे गाड़ियों को चला सकते हैं LMV T R licence बना के। अब प्लस पॉइंट एक और चीज़ ऐड ऑन करना चाहूँगा कि अगर आपके पास यहाँ पर LMV T R licence है और अगर आप इंडिया में किसी आ, सरकारी नौकरी की तलाश में हैं जिसमें आप ड्राइवरी कैटेगरी के पद पर अपनी वैकेंसी वगैरह उसमें आई हुई है और वहाँ पर फॉर्म फिलअप किया है, तो वहाँ पर LMV T R licence ही माना जाएगा वैलिड। तो आपके पास LMV T R licence होना चाहिए, LMV T R के दम पर ही आपको वहाँ पर ड्राइविंग की पोस्ट जो होती है उसके लिए आपको एलिजिबल माना जाएगा, ये आप नोट कर लीजिएगा। उसमें प्राइवेट कैटेगरी का नहीं चलता है। तो ये आपको जानकारी मैंने दे दी कि LMV licence से आप कौन-कौन सी गाड़ियाँ चला सकते हैं। कैसे लगी जानकारी वो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोई डाउट को क्वेश्चन हो मन में ना रखें, यहीं पर नीचे पूछ लीजिएगा, आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। या फिर ट्विटर इंस्टाग्राम पर जुड़कर क्वेश्चन पूछ लीजिए फॉलो करके। At the rate technical Alok ji हम सभी जगह अवेलेबल हैं। टेलीग्राम ग्रुप पर भी ज्वाइन कर लीजिएगा, फेसबुक पेज पर भी। नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया हैंडल्स लिंक मैंने दे रखा है। तो यहाँ तक आपने वीडियो देखा तो आप सभी के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आप सभी को। और इस वीडियो को लाइक करने के साथ शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।